नमस्कार, मैं हूँ शर्मा और आप देख रहे हैं next9sports और ये है मेरी साथी प्रतिष्ठा। और आज हम कुछ सवाल जवाब करेंगे जो काफ़ी लोगों के जहन में उठ रहे हैं लगातार कि yuvraj singh को जो बाहर निकाला गया और अब उन्हें कनाडा की लीग में शामिल करा गया है। तो आज हम प्रतिष्ठा से पूछेंगे क्या yuvraj singh अगर नंबर चार पर world cup में खेलते, world cup 2019 जो हम सेमीफाइनल मुकाबला हार गए और उसके कारण बाहर हो गए।
हम्म। अ, ये आपने बिल्कुल सही कहा कि अगर yuvraj singh नंबर चार की पोजीशन पे खेल रहे होते तो शायद हम सेमीफाइनल्स जीत जाते, क्योंकि yuvraj singh के पास ये अ, क्षमता है या हम कह सकते हैं ये उनकी काबिलियत है कि वो प्रेशर में बहुत अच्छा खेलते हैं। अगर हम 2011 और 2015 के world cup की बात करें तो उन्होंने प्रेशर में ही खेला है, क्योंकि बहुत सारे मैचेस ऐसे भी हुए और उनके आगे पीछे के मैचेस भी देखे तो उन्होंने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रखी है। तो अगर कोच और कप्तान को पहले से ही पता था कि नंबर चार की प्रॉब्लम है, तो आखिर मुझे नहीं लगता कि तब अ, उन्हें युवराज जैसा इतना अ, इतना अच्छा प्लेयर हटा देना चाहिए था या उनको नहीं खिलाना चाहिए था। मुझे लगता है खिला देना चाहिए था उस हिसाब से जिस तरीके के युवराज प्लेयर हैं उसमें उनको अच्छा फेवर भी मिल जाता, क्योंकि वो डिजर्विंग भी हैं जिस तरीके के वो प्लेयर हैं तो वो डिजर्विंग भी हैं, क्योंकि अ, कमाल की उनकी फॉर्म रहती है हमेशा से। और ऐसा नहीं है कि युवराज फॉर्म में नहीं है, अगर ऐसा होता तो वो कनाडा की लीग में इतनी जल्दी सिलेक्ट नहीं होते, और वो भी टोरेंटो नेशनल्स की टीम है जो कि काफ़ी अच्छी टीम है। तो मुझे लगता है कि नंबर चार पे उनको खिलाना चाहिए था, बट खैर अब तो नहीं खिला पाए, और अगर खिला लेते तो सेमीफाइनल्स हम जीत जाते और शायद ट्रॉफी हमारे घर होती, बट ये अफसोस की बात है।
10 जून 2019 जो yuvraj singh का रिटायरमेंट का डेट था, उसके दो तीन दिन बाद ही कनाडा की तरफ से उनको ऑफर आ गया था कि वो हमारी लीग में खेलें और शायद से वो टोरंटो नेशनल्स की टीम के कप्तान भी हो सकते हैं। उस टीम में ब्रैंडन मैकलम भी दिखेंगे। तो इतने बड़े-बड़े जो दिग्गज खेल रहे हैं उस लीग में, शाहिद अफरीदी खेल रहे हैं, उसमें शोएब मलिक खेल रहे हैं, Trent Boult, Andre Russell, Sunil Narine, Chris Gayle, जो काफ़ी बड़े-बड़े नाम हैं। और ये ना भूलें केन विलियमसन और फाफ डुप्लेसी जो अपनी अपनी टीम के कप्तान हैं, वो सब खेल रहे हैं। तो ये सारे वो प्लेयर्स हैं जो टीम में खेल के आए हैं world cup 2019 और yuvraj singh को मौका नहीं मिला।
हाँ जी।
तो आप क्या कह सकते हैं कि इंडियन क्रिकेट टीम में मौका नहीं दिया जाता एक्सपीरियंस खिलाड़ियों को?
अ, ये बात आप सही कह रहे हो कि जितने भी प्लेयर्स हैं, बेसिकली आप जो फा की बात कर रहे हो, उसके बाद आप शाहीन अफरीदी की बात कर रहे हो, ये जितने भी प्लेयर्स हैं ये फिलहाल ही फिलहाल में खेल रहे हैं अपनी टीम के लिए। और वहीं yuvraj singh हैं जो कि अपनी टीम से संन्यास लेने के बाद, यानी कि इंडियन क्रिकेट से, इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास लेने के बाद वो टोरंटो में गए हैं, यानी कनाडा में गए हैं। तो ये हम ये सही है कि जितने भी एक्सपीरियंस प्लेयर हैं, जब ज़रूरत थी उन्हें नहीं खिला रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये इंडियन टीम के लिए सच में बड़ी परेशानी वाली बात है। और मुझे लगता है काश खिला लेते नंबर चार पे, काश खिला लेते उन्हें, तो शायद हम जीत जाते।
तो ऋषभ पंत की जगह yuvraj singh अगर खेलते तो कुछ और नक्शा हो सकता था।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली कुछ और मिल सकता था हमें हमें ज़्यादा रन्स मिल सकते थे क्योंकि मैंने जैसे आपको पहले ही बोला कि युवराज के पास एक काबिलियत है कि काबिल अ, वो कर सकते हैं कि वो अ, नंबर चार पे खेलें और वो खेलते भी नंबर चार पे ही थे। और जिस तरीके का उनका लय है, जिस तरीके की वो पिच को समझते हैं, बॉल को जिस तरीके से खेलते हैं, तो
2011 में ये देखा गया था कि उन्होंने काफ़ी एक्सपीरियंस के साथ बल्लेबाजी करी और मैन ऑफ द टूर्नामेंट 2011 के बाद से ये गुत्थी समझ नहीं आ रही है इंडिया की नंबर चार की।
उन्होंने कमाल की की थी। हाँ, मैन ऑफ the tournament. जब से युवराज गए तब से नंबर चार का तो कुछ अता पता ही नहीं रह गया है। मतलब दो साल तक उन उन्होंने नंबर चार पे कोच और कप्तान ने काफ़ी प्लेयर्स को ट्राई किया, पंत को ट्राई किया, तो अजिंक्य को ट्राई किया, सबको ट्राई किया, लेकिन कोई भी नंबर चार की वो जगह नहीं ले पा रहा है जो आ, युवराज ने ली थी। तो कहीं ना कहीं इंडियन टीम के लिए ये सबसे कमज़ोर कड़ी है। तो मैं चाहूँगी जल्दी से जल्दी सॉल्व हो जाए और जल्दी से जल्दी युवराज का हमें टाइम पता चल जाए।
और yuvraj singh की बात तो हो गई, लेकिन केन विलियमसन और इस समय मैन ऑफ द टूर्नामेंट रहे थे इस समय 2019 world cup के।
केन हाँ। वो हाल ही रहे हाँ, वो कमाल के कप्तान भी रहे हैं, तो उनकी तो तारीफ है। उन्होंने तो कूल मिस्टर कूल के नाम पर धोनी तक को पीछे छोड़ दिया है, तो कमाल के कप्तान है वो।
तो अब ये भी कहा जा सकता है कि इस टीम में जो अभी प्लेयर आए हैं, जो टोरंटो नेशनल्स में yuvraj singh आए हैं, कायरन पोलार्ड, ब्रेंडन मैकलम, ये टोरंटो नेशनल्स के कुछ फेमस खिलाड़ी हैं।
हम्म।
और Montreal Tigers, George Bailey, Thisara Perera और कीमो पॉल, सुनील नारायण, ये सारे वैसे नाम हैं जो अब संन्यास लेने की कगार पे आ गए हैं, जिन्होंने लगभग संन्यास ले लिया है।
पर उन्होंने लिया नहीं है अभी।
लेकिन केन विलियमसन और फाफ डुप्लेसी, साउथ अफ्रीका के और न्यूजीलैंड के कप्तान, काफ़ी अच्छा प्रदर्शन रहा अपनी टीम की तरफ से। क्या अब ये भी संन्यास ले सकते हैं?
ये तो अब उन पे निर्भर करता है कि वो कब संन्यास लेंगे और क्या नहीं करते, लेकिन मुझे लगता है ये सारे भी अच्छे फॉर्म में ही चल रहे हैं। जहाँ तक मैंने केन को देखा है, जहाँ तक मैंने फा को देखा है, तो ये लोग अपनी टीम के कप्तान हैं और इस टीम में भी ये लोग खेल रहे हैं, ट्रेंट ट्रेंट बोल्ट खेल रहे हैं, आपने मुझे बताया। तो मुझे लगता है ये अभी भी फॉर्म में है, अच्छा कर रहे हैं ये लोग। अ, संन्यास मुझे नहीं लगता, जब तक आप में क्रिकेट बाकी है, मुझे नहीं लगता किसी भी प्लेयर को, किसी भी खिलाड़ी को संन्यास लेना चाहिए, लेकिन स्टिल युवराज ने ले लिया।
लेकिन मैम देखा जाए, आपने कहा कि संन्यास नहीं लेना चाहिए अगर खेलने की प्रतिभा है, तो yuvraj singh, गौतम गंभीर, अंबाती रायडू और भी कई दिग्गज खिलाड़ी जिन्हें मौका ही नहीं मिला है भारत की तरफ से खेलने के लिए, तो आप इस पर क्या कहना चाहेंगी?
हम्म। हम्म। सर मौके की बात है तो फिर अगर युवराज पे ही आ जाते हैं हम, तो न, मुंबई इंडियंस के लिए खेला है, रोहित शर्मा ने उन्हें दो मैचेस के बाद नहीं खिलाया। जब आप चांस ही नहीं दोगे तो बंदे को तो छोड़ना ही पड़ेगा ना क्रिकेट।
तो bcci इंडिया के प्लेयरों को चांस नहीं दे रहा है, एक्सपीरियंस खिलाड़ियों को चांस नहीं दे रहा है।
ये कह सकते, हाँ, एक्सपीरियंस खिलाड़ी वो लोग यूथ को ज़्यादा ट्राई कर रहे हैं, यूथ पावर ज़्यादा है, क्योंकि
लेकिन यूथ पावर तो कमज़ोर पड़ गया है।
शुभमान गिल, अगर हम यूथ पावर की बात करें तो वेस्ट इंडीज़ दौरा शुरू होने वाला है और उसमें काफ़ी नए खिलाड़ियों को जगह मिली है, जगह मिल सकती है जो जो सामने आए हैं नाम उनमें से कुछ श्रेयस अय्यर का नाम है, शुभमान गिल का नाम है, तो ये लोग काफ़ी अच्छे हैं। अगर ऐसे प्लेयर्स को टीम में लाते हैं और वो अगर आके नंबर चार या नंबर छः की पोजीशन पे खेलते हैं और उससे हमारी टीम की हालत बेहतर होती है, तो मुझे नहीं लगता कि कहीं से कोई प्रॉब्लम है। अगर यूथ पावर bcci ट्राई कर रहा है तो इस बात।
मैडम यूथ पावर की बात तो आपने कर ली, लेकिन अगर नंबर चार पर एक्सपीरियंस की ज़रूरत थी, सेमीफाइनल मुकाबला देखा गया, तो क्या नंबर सात पे जो बैटिंग करने उतरे महेंद्र सिंह धोनी, इंडिया के पूर्व कप्तान, और तो ऋषभ पंत की जगह अगर वो उतरते तो कितना अच्छा रहता, क्या हमारे घर ट्रॉफी आ जाती आज?
ये सबसे बड़ा सवाल है कि उधर नहीं उतारना चाहिए था। <laughs> बेशक अगर शायद ऊपर आ जाते, धोनी की प्लेस ऊपर कर देते, शिफ्ट कर देते, तो आज हमारे घर ट्रॉफी आ जाती। काफ़ी पता है, बहुत सारे रीजंस हैं जो कि गलत उठाए गए थे, कदम उठाए गए थे, तो मुझे लगता है काश अगर धोनी ऊपर खेल लेते तो आज ट्रॉफी हमारे घर होती। पर खैर 2023 का world cup हमारे घर में है, तो मुझे पूरा यकीन है कि इस बार हम ट्रॉफी, अगली बार ट्रॉफी हमारे घर ही होगी।
2023 का world cup हमारे घर में हो रहा है आपने कहा, तो अब ये बताइए कि नंबर चार की गुत्थी वहीं पे अटक जाएगी, क्योंकि श्रेयस अय्यर है हमारे पास, अगर यूथ की पावर देखी जाए हमारे पास शुभमन गिल हैं, और इसके अलावा रायडू रिटायर हो चुके हैं, साफ क्लियर हो चुका है, धोनी की भी लग रहा है कि रिटायरमेंट पक्की हो रही है।
मुझे लग जी हाँ, मुझे लगता है मुझे लगता है नंबर चार पर अगर हम अंबाती रायडू को भी रख दे, जो कि नंबर चार पे ही खेलते थे, उनको भी रखते तो शायद कोई ज़रूर हमें फ़ायदा हो जाता है। अगर गुत्थी नहीं सुलझती है या हमें कोई नंबर चार पे नहीं मिलता है तो मुझे लगता है अंबाती रायडू को खिला लेना चाहिए, वो ज़्यादा बेटर होगा, क्योंकि अभी तक प्रॉब्लम सॉल्व तो हुई नहीं है। तो still the BCCI is trying, तो मैं चाहूँगी जल्दी से सॉल्व हो जाए।
लेकिन अब जो लगातार जो सबसे बड़ी सामने आई है बात कि उन्हें अंबाती रायडू को मौका नहीं दिया गया, जिसकी वजह से अब आइसलैंड क्रिकेट ने उन्हें ऑफर दिया, एक जुलाई को उन्होंने संन्यास ले लिया अंबाती रायडू ने। तो अब इस पे क्या कहना चाहेंगी कि हमारे देश के प्लेयरों को बाहर के देश वाले बुला रहे हैं क्योंकि हमारे देश में उन्हें बैटिंग की जगह नहीं मिलती है, खेलने की जगह नहीं मिल रही है।
<laughs> फिर ये कह सकते हैं कि चांसेस नहीं दे रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है बाहर जाके खेलेंगे ही जो हमारे आ, क्योंकि जहाँ तक केन फा इन्हें चांसेस मिले हैं, इन्होंने खेले हैं कि अपनी टीम के लिए आज भी खेल रहे हैं और बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, इसीलिए और बाहर भी अच्छा ही करेंगे, ये नॉर्मल सी बात है। लेकिन हमारी टीम में जो अंबाती रायडू जैसे आप कह रहे हो, फिर उसके बाद ये yuvraj singh, इन्हें चांस ही नहीं दिया गया, नाइदर इन आईपीएल और नॉर इन ये world cup, तो फिर बाहर जाके तो बंदा खेलेगा ही ना।
और बात करते हैं अब,
और उम्मीद करूंगी वो बाहर जाके बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करें ताकि लोगों को समझ में आए काश हम इन्हें खिला लेते।
अब बात करते हैं कुल मिलाकर जो हमारा जो कनाडा में एक तरीके का world cup ही होने वाला है, नया world cup होने वाला है। अभी इंग्लैंड में देखा गया था world cup, अब यहाँ पे सारे देशों का मिक्सर आईपीएल की तरह एक world cup हो रहा है कनाडा में।
हम्म हम्म।
yuvraj singh टोर्नेडो की तरफ से खेलेंगे और कायरन पोलार्ड, ब्रेंडन मैकलम और क्लासेन, ट्रेंट बोल्ट, मनप्रीत गोनी।
टोर्नाडो के
अब बात करते हैं मनप्रीत गोनी की, जो हमारी टीम में चेन्नई सुपर किंग की तरफ से खेलते थे। धोनी ने उन्हें काफ़ी अच्छा तैयार करा, सिर्फ वही बात आ जाती है, मौका नहीं मिला और भारतीय टीम में जगह नहीं मिली।
हम्म। धोनी के अंडर किसी ने भी खेला हो, किसी ने भी काम किया हो, वो कमाल का प्लेयर निकलेगा। तो मुझे लगता है वहाँ अगर वो अच्छा परफॉर्म करेंगे तो सभी देखेंगे, और एक बार उन्होंने अच्छा परफॉर्म वहाँ पर किया तो ज़रूर उन्हें यहाँ इंडियन टीम में भी जगह मिलेगी और खिलाएंगे। अगर वो काबिल, अगर उनमें काबिलियत होगी तो वो ज़रूर खेलेंगे उसमें।
तो आपको क्या लगता है, अब देखा जा रहा है कि सारी टीमें अच्छा परफॉर्मेंस कर रही हैं, तो इसमें क्या yuvraj singh अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे?
ऑब्वियसली वो yuvraj singh हैं, द किंग है वो, तो वो ज़रूर करेंगे। उन्होंने इंडिया में इतना अच्छा किया है, भारत क्रिकेट में इतना अच्छा किया है, वो बाहर भी बहुत बेशक अच्छा करेंगे, ये मैं दावे के साथ कह सकती हूँ।
yuvraj singh अच्छा परफॉर्मेंस करेंगे और अब की बार टोर्नेडो नेशनल्स को जिताएंगे। और ऐसी ही तमाम डिस्कशंस के लिए हमारे साथ जुड़े रहें next9sports के साथ।